Hello guys welcome to channel maths concept academy मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ ही साथ केवीएस की अपडेट लेके आता हूँ। तो KVS PRT का आज पहला दिन था पेपर का। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ जिनका पेपर होने वाला है और जिनका हो चुका है। तो पहले शिफ्ट के पेपर के बाद, अब देखो एग्ज़ाम सेंटर के बाहर तो मैं नहीं जा सकता, तो लेकिन बहुत सारे बच्चे, कम से कम तीन चार सौ बच्चे कांटेक्ट में हैं, उन सभी से एग्ज़ाम का रिव्यू मिला है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर आपका पेपर आने वाली तारीख में है KVS PRT का, तो आपको बहुत मदद मिलेगी। तो सबसे पहली बात करते हैं कि आपका पेपर जो है वो टू द पॉइंट बिल्कुल सिलेबस से आया है। पेपर पूरा का पूरा आपका सिलेबस से आया है, कुछ भी सिलेबस के बाहर नहीं आया है, ठीक है ना। दूसरी बात, आपका जो ईवीएस है, आपका जो मैथमेटिक्स है, वो सारा का सारा आपका सिलेबस से है और एनसीईआरटी लेवल का है, ठीक है। इवन हिंदी के भी कुछ क्वेश्चन आपके किताब से आ रखे हैं एनसीईआरटी से, ठीक। और आपका जो साइकोलॉजी वाला सेक्शन है वो भी आपका गिवन सिलेबस से आ रखा है। और पेपर को अगर देखा जाए, अगर आज के पेपर को देखा जाए, फर्स्ट शिफ्ट के पेपर को, तो फर्स्ट शिफ्ट के पेपर के हिसाब से आपका जो, अगर मानो आज जो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ, ये अकेली शिफ्ट में ही, मतलब यही एक शिफ्ट में सारा पेपर होता, तो इसको देख के कहा जा सकता है कि कट ऑफ 135 के आसपास जाएगी। लेकिन अभी ये शुरुआती अनुमान है और अभी सारी शिफ्ट के पेपर होने दो, उसके बाद नॉर्मलाइजेशन या फिर उसके बाद सबको देखने के बाद अगर सभी शिफ्ट का पेपर इसी लेवल का आता है तो कट ऑफ को आप मान के चलो 135 के आसपास जाएगी। और अगर बाकी शिफ्ट के पेपर थोड़े हार्ड आते हैं तो फिर नॉर्मलाइजेशन रोल प्ले करेगा। लेकिन फ़िलहाल खुशी की बात यही है कि आपका जो सिलेबस दे रखा है उसी में से आ रहा है। तो अभी जिसका पेपर लास्ट डेट्स में है छब्बीस सत्ताईस के आसपास, उनके पास तीन चार दिन का समय है, अपने सिलेबस को एक बार रिवाइज़ कर ले अच्छे से। और सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।